जी आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और आज हम इस वीडियो में bihar deled entrance exam 2024 से 26 सेशन के बच्चों के लिए हॉस्टल फी और हॉस्टल की सुविधा के ऊपर बात करने वाले हैं कि आप सभी लोगों का जो एडमिशन प्रक्रिया होने वाले हैं, कल से आप सभी लोगों का deled counselling स्टार्ट हो जाएगी और विदिन आपका जो है एक सप्ताह बाद जो है एडमिशन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएंगे। तो उसके बाद जब आपका एडमिशन हो जाएगा और एक महीने बाद आपका क्लास जो है शुरू हो जाएगा तो आपको क्लास जो है डेली करने हैं। तो जो बच्चे दूर दराज के होंगे उनको हॉस्टल की सुविधा दी जाती है सरकारी कॉलेज में, और जो हॉस्टल के फी होते हैं और जो हॉस्टल में क्या क्या सुविधा मिलती है वो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ यह तो मैं नहीं बता सकता कि किस कॉलेज में जो है हॉस्टल है और किस कॉलेज में नहीं है, क्योंकि पूरे बिहार में 60 गवर्नमेंट कॉलेज है और मुझे अभी तक जो है पूरे गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में जो हॉस्टल के बारे में है वो जानकारी नहीं है। ऐसे मैं कह सकता हूँ कि सिक्सटी से, सिक्सटी से लेकर सत्तर परसेंट यानी कि सत्तर परसेंट तक जो है कॉलेज में आपको हॉस्टल देखने को मिलेगा। कुछ ही कॉलेज है जहां पर हॉस्टल आपको देखने को नहीं मिलता है। यह प्रक्रिया मैं जानकारी प्राप्त करके आपको बहुत जल्द बता दूंगा। लेकिन हाँ, डीएलएड जो आपका एंट्रेंस एग्जाम हो गया है, कल से आपका काउंसलिंग होगा और जो उसके बाद एडमिशन होने के बाद जब आप पढ़ने जाइएगा तो बहुत सारे बच्चों को हॉस्टल की सुविधा चाहिए। तो हॉस्टल में आपको जो है क्या व्यवस्था होता है और क्या जो है सुविधा दी जाती है और कितने जो है आपके हॉस्टल फी होते हैं, इसके ऊपर जो है हम बातचीत करेंगे ताकि आपको किसी तरह की कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ हॉस्टल फी के ऊपर। देखिए, मैं यहाँ पर आपको बता दूं तो हॉस्टल फी की बात कर ले तो हॉस्टल फी में भी जो है ना कैटेगरी देखना देखा जाता है। जैसे आपका एडमिशन फी में कैटेगरी देखकर बच्चों को दी जाती है, उसी तरह आपका हॉस्टल फी में भी जो है कैटेगरी देखा जाता है। जैसे हम बात कर ले तो जो बच्चे जनरल होते हैं, ओबीसी होते हैं, आपके जो है ईबीसी वाले होते हैं, या जो बच्चे आपके ईडब्ल्यूएस वाले होते हैं, जो बच्चे आपके ईडब्ल्यूएस वाले होते हैं, इन सभी लोगों को अप्रॉक्स जो है पाँच से लेकर छः हजार रुपये जो है प्रति वर्ष जो है लगता है। ये जो है प्रति वर्ष की बात कर रहे हैं, समझ ना, प्रति वर्ष यानी कि एक साल का हॉस्टल फी जो है पाँच से छह हजार रुपये उनका लगता है। साथ ही साथ केवल रहने के लिए, खाने के लिए आपको अपना व्यवस्था करना होता है। केवल रहने के लिए छः छः हजार रुपये, सॉरी, केवल रहने के लिए जो है यहाँ पर इनका छः से लेकर सात हजार रुपये लगता है। वहीं पर बात कर ले जो आपका फिजिकल डिसेबल वाले हैं, एससी वाले हैं, एसटी वाले हैं, इन सभी लोगों को जो है केवल आपका लगता है चार से पाँच हजार रुपये इनका लगता है। चार से जो है पाँच हजार रुपये लगता है प्रति वर्ष। कितना वर्ष? प्रति वर्ष, यानी कि एक साल के लिए लगता है। अगर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है लड़का और लड़की दोनों का ये फी स्ट्रक्चर है, जहां पर आपका जनरल कैटेगरी, ओबीसी, ईबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले हैं तो आपको हॉस्टल फी जो है छह से सात हजार रुपये प्रति वर्ष लगेगा गवर्नमेंट कॉलेज में। वहीं पर अगर आप फिजिकल डिसेबल वाले हैं, एससी है, एसटी है, तो आपका चार से पाँच हजार रुपये लगेगा। यानी कहने का मतलब है कि अगर आप जो है अगर आप जो है जनरल है, ओबीसी है, आपके ईबीसी है, समझ गए ना, या ईडब्ल्यूएस वाले हैं, तो दो साल का जो फी स्ट्रक्चर है वो आपको जो है यानी कि बारह हजार रुपये लगभग जो है लग जाता है, बारह हजार। वहीं पर अगर आप जो है एससी है, एसटी है और पीएच वाले हैं तो आपको जो है दस हजार रुपये जो है दो साल का लग जाता है, समझ गए ना। ये आपके हॉस्टल फी होते हैं। साथ ही साथ लड़का लड़की दोनों के लिए हॉस्टल उपलब्ध होते हैं। अगर मैं बात कर लूँ कि अगर आपको हॉस्टल मिलते हैं तो उसमें क्या क्या सुविधा मिलेगी उसके ऊपर भी देख लीजिए। तो आपको हॉस्टल में जो है बेड मिलता है, टेबल चेयर मिलता है, पंखा मिलता है, पानी मिलता है, शौचालय मिलता है, रूम मिलता है, कंबाइन मिलता है। एक रूम में आप जो है दो लोग रख सकते हैं, तीन लोग रख सकते हैं। साथ ही साथ बिजली की व्यवस्था आपको मिलती है और यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड की भी व्यवस्था होती है जिस कॉलेज में हॉस्टल होते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर भोजन की बात कर लेंगे कि हॉस्टल में ये जो मैंने आपको फी बताया है ना, ये केवल हॉस्टल फी रेंट बताया है रहने के लिए। भोजन का पैसा आपको अलग से लगेगा। भोजन के लिए आपको खुद से बनाना होता है, नहीं तो अगर मेस मिलता है तो आपको उसका अलग पैसा देना होगा। ये जो मैंने फी स्ट्रक्चर बताया है ना यहाँ पर, ये केवल आपको जो है रहने के लिए रूम का पैसा, केवल रूम का पैसा, खाने के लिए आपको अलग से व्यवस्था करना होगा। तो यही आपका जो है फी स्ट्रक्चर होता है। अगर मेस की बात कर ले तो महीना का आपको जो है दो हजार रुपये लगभग या तीन हजार, ती, दो से तीन हजार रुपये लगभग लेते हैं, नहीं तो खुद से आप बनाकर खाइए। बाकी आपका हॉस्टल फी यही होता है, बारह और दस हजार के बीच में ही आपको लिया जाता है दो वर्ष के लिए। तो आशा करते हैं कि आपको जो है हॉस्टल फी के बारे में समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और आप सभी लोगों से निवेदन है, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जो है जरूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Okay, take care.